बारतिय आट्व इंडिस्ट्री एक जिन हाली के दिनों में अपनी सबसे कठीन दोर को देख रहा है जबकि हुंदाई के विक्री भी अपने बाकी प्रतियों गिताओं की तरह ही बुरी तरह से प्रभाईत हुई है पर इस चुनोती भरे दोर में भी हुंदाई मोटरस ने अपडेट दिये है विए सिक्स नॉम्स के अब्रेडिशन के साथ हुंदाई नेवे न्यू में एक नया स्पोर्ट वेरेंट एवेलेबल कराया जिसमें आयम्टी देना शुरू किया हुंदाई वे न्यू हुंदाई के पहली सब कॉम्पेक्ट एसे वी का रहे है जो करते हैं अंदय मोटरस ने एक डिजल और दो पेट्रोल इंजिन के साथ हर प्रकार के इंजिन ओप्शन्स एवेलेबल कराये हैं जिससे की हर प्रकार के बायर को प्रभावित किया जा सके अंदय वे न्यू में वन लीटर टर्बो पेट्रोल 1.2 लीटर पेट्रोल और डिजेल मिल पाता है गाड़ी का टर्बो पेट्रोल 120 PS की पावर और 172 Nm का टॉर्ग जनरेट करता है जबकि 1.2 लिटर पेट्रोल 83 PS की पावर और 114 Nm का टॉर्ग निकल कर देता है यह इंजिन सेगमेंट में सबसे जादा स्मूथ और बेस्ट है साथ के रेटा का 1.5 लिटर डिजेल 100 PS की पावर और 214 Nm का टॉर्ग जनरेट करता है गाड़ी का डिजेल सेगमेंट में सबसे अच्छा परफॉर्मंस दिखाता है गाड़ी के तीनों एंजिन्स भी सेगमेंट के सबसे अच्छे है हुंदय मोटरस ने विन्यू में एडवांस टेक्नोलोजियल ट्रांस्मिशन सिस्टिम देना शुरू किया है जिसमें की IMT और DCT मिल पाते हैं गाड़ी के वन लिटर टर्बो बेट्रोल में 6-speed IMT, 6-speed manual transmission और 7-speed DCT के ओप्शन्स मिल पाते हैं सिग्मेंट में मारूती, टाटा और महिंद्रा वाले सिर्फ IMT ही ओफर करते हैं जो कि अब पुराना ट्रंस्मिशन हो गया है जबकि हुंदय वाले IMT और DCT ट्रंस्मिशन ओफर करते हैं जो कि सबसे एडवांस टेक्नोलोजी मानी जाती है यहाँ पर 1-liter, TGDI और DCT का गों सिल की हुंदय ने एक नए स्पोर्ट ट्री में अवैलेबल कर आया, जहाँ पर 1-liter टर्बो पेट्रोल के साथ 6-speed manual का कॉंबिनेशन देखने मिल पाता है, इस स्पोर्ट वेरेंट 1.5-liter डिजल में भी मिल पाता है, इस वेरेंट में आपको पैडल शिफ्टर्स भी ओफर कि डिटेल लैम्स और बड़ी टेस्क्रीन के साथ एपल कारप्रे और एंडरोड एटो जैसे कनेक्टिविटी फीचर्स दिये जाते हैं, आपको शाहिदी पता होगा कि होंदाए विन्यू, सबकोंफेक्ट इसे वेरेंट में सबसे पहली कनेक्टेड कार है, गाड़ी के टोप इसमें 33 कनेक्टेड फीचर्स मिलते हैं, जिसमें कि वोईस असिस्ट डाइलिंग, वेहिकल नाविचेशन कंट्रोल, वोईस रिकोगनाजेशन जैसे एडवांस फीचर्स मिल पाते हैं, सेफ्टी में एटो क्रेस्ट नोटिफिकेशन, सोएस, इमर्जेंसी असिस्ट, रोड जिपेस नाविचेशन के द्वारा सुचित किया जाता है, जो कि आज के समय को देखते हुए बहुत अच्छा फीचर है, और ब्ल्यू लिंक अप के जरिये, आप रिमोट इंजिन स्टार्ट स्टॉप, क्लाइमेट कंट्रोल, रिमोट डोर लोक, और अनलिफ्ट कंट्रोल, फाइंड माय कार, वेहिकल रियल टाइम ट्रेकिंग, रियल ट्रैफिक कंडिशन, जैसे कई सारे फीचर्स अपको ओफर किये जाते हैं, साथी गाड़ी में इलेक्ट्रिक संदूफ, 8.8 इंचेस अट स्क्रीन, विद ब्लू लेंग कनेक्टिविटी अप, एंडरुड एटो एंड एपल कनेक्टिविटी, voice commands, air purifier, wireless phone charging, जैसे आज के जमाने के in-demand features भी मिलते हैं, पिछले दो दश्कों से अधिक समय में भारत में होने के कारण, हुंदाय ने अपना बड़ा सा सर्विस नेट्वर्क का खड़ा किया है, इस बड़े से सर्विस नेट्वर्क से पता चलता है कि एक साउथ कोरियन एटो जैंट इंडिया के अंदर कितने अंदर तक फेला हुआ है, जबकि इंडियन एटो में कर्स तो इतने अच्छी सेल सर्विस देने में सक्षम नहीं है, इसमें हुंदाय मोटर्स की दाथ देनी पड़ेगी, साथी गाड़ी की design language बहुत ही मिल पाती है, जो कि pricing segment के सबसे ठीक ठाक है, वैसे वेन्यू एक well designed SUV है, बाहर से देखने पर आपको लगेगा कि गाड़ी को proper structure और angles ने design किया गया है, पर वेन्यू के competitors से compare करने के बाद आपको नजर आएगा कि वेन्यू के dimensions कुछ इतने proper नहीं लगते, गाड़ी की lane थे 3995 mm की, width थे 1720 mm की, height 1590 mm की, और wheelbase से 2500 mm का, गाड़ी की width segment में सबसे कम है, जिसके वजह से rear seat पर सिर्फ दो बड़े लोगी आहराम से बैठ सकते है, गाड़ी में 350 लिटर्स का बड़ा सा boot space मिलता है, शायद इसी बड़े boot space की वजह से गाड़ी के second row में space अच्छा नहीं मिल प में लंबी है, ना ही चोड़ी है, और ना ही उची है, गाड़ी में धेर सारे engine और transmission options तो मिल पाते हैं, पर venue के diesel में automatic transmission नहीं मिल पाता, ना ही DCT और ना ही IMT, फिर इतने सारे engine और transmission option देने का क्या फाइदा, गाड़ी के driving dynamics के उपर अगर बात करी जाए, तो venue में soft suspension setup मिल जात होता है, जो शायद passengers के लिए थोड़ा सा comfortable है, और अगर खराब रास्तों पर देखा जाए, तो यह suspension setup किसी काम का नहीं लगता, क्योंकि venue सिर्फ highways और बहतरिन city roads के लिए ही बनी है, गाड़ी का steering तो light है, साथी गाड़ी चलाते वक्त highways पर आपको overtaking के समय इसका अंदजा त करना चाहते हैं, तो मुझे comment box में ज़रूर बताएं, साथी ऐसे ही informative वीडियो के लिए चैनल को subscribe कर बेल आइकोन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए, तो आज के वीडियो में तो बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में